मेरा ये मानना है कि फिल्में किंग होती है और ऑडियंस क्वीन होती है। मतलब in a way where one can not exist without the other. और इन अ बेसिक सेंस अगर आपकी फिल्में चलती है तो आपकी सोशल मीडिया चलेगी या आपके ब्रांड चलेंगे या, बट फिल्म्स मेन होते हैं, मेन। और सोशल मीडिया पे मैं बस यही कोशिश करती हूँ कि जितना पॉजिटिव, लाइट, हैप्पी रखूँ, क्योंकि सबके दुनिया में या ज़िंदगी में कुछ ना कुछ स्ट्रेस इश्यूज होते ही रहते हैं। तो आप जितना चाहे उनको लाइट और पॉजिटिव इमेजरी दो और हैप्पी, उनको पसंद आता है, तो try and keep it as light as possible.
Alia, बीते 2 साल में जब पैंडेमिक था तो मैं जब भी साउथ के कलाकारों से, यहाँ के कलाकारों से, डायरेक्टर से, किसी से भी बात करता था तो दो चीज़ें हो रही थी। एक तो जैसे सड़क जैसी फिल्म आई तो उसको लेकर एक अलग तरह की आलोचना हो रही थी जानबूझकर, और दूसरी हो रही थी कि हर कोई आपके साथ काम करना चाहता है, चाहे वो एक्टर हो चाहे डायरेक्टर हो। इस तरह का स्टारडम और जहाँ पे बैलेंस करना हो, सोशल मीडिया में एक अलग दुनिया और लोग आपके साथ मरे जा रहे हैं, मैं इंटरव्यू करने के लिए मरा जा रहा था। <laughs> क्या रिएक्शन है आपका?
नहीं, I feel कि जब नो I don't, जब भी मैं ये सब देखती हूँ, people mentioning that they would like to work with me, I am extremely grateful, क्योंकि मैं आपके मतलब जितने ही अलग अलग अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगे उतना ही मुझे काम करने का, दिखाने और प्रेजेंट करने का मौका मिलेगा। तो मैं तो सबके साथ काम करना चाहती हूँ, क्योंकि मुझे उतना ही सारी वैरायटी मिलेगी और मुझे उतना ही सब कुछ सीखने को मिलेगा। सोशल मीडिया और फिल्म मीडिया और लाइक फिल्म को बैलेंस करना, I don't understand the way. मेरा ये मानना है कि फिल्में किंग होती है और ऑडियंस क्वीन होती है। मतलब in a way where one can not exist without the other. और इन अ बेसिक सेंस अगर आपकी फिल्में चलती है तो आपकी सोशल मीडिया चलेगी या आपके ब्रांड चलेंगे या, बट फिल्म्स मेन होते हैं, मेन। और सोशल मीडिया पे मैं बस यही कोशिश करती हूँ कि जितना पॉजिटिव, लाइट, हैप्पी रखूँ, क्योंकि सबके दुनिया में या ज़िंदगी में कुछ ना कुछ स्ट्रेस इश्यूज होते ही रहते हैं। तो आप जितना चाहे उनको लाइट और पॉजिटिव इमेजरी दो और हैप्पी, उनको पसंद आता है, तो try and keep it as light as possible.
कभी कभी आलोचना ऐसी होती है जो कॉम्प्लीमेंट भी होती है, और जब गंगू का किरदार आपके पास आया तो गंगू का चूंकि जिस तरह का ऑरा बनाया गया था, ऐसा लगा था बहुत थोड़ी हाइट बड़ी होगी, बॉडी बल्कि होगी उनकी, लेकिन आप जब कर रही हैं तो लोग आपको बच्ची कह रहे हैं। ये कितना इसको कॉम्प्लीमेंट लेती हैं या और उसको आप चैलेंज करती हैं? पर्दे पर जब आप दहाड़ती हैं बेखौफ होके तो रोएं खड़े हो जाते हैं और मैं इंटरव्यू लेने के समय नर्वस हो जाता हूँ।
I think लोग ये भी समझ रहे हैं कि गंगूबाई कुछ बूढ़ी औरत की पार्ट है। ये फिल्म एक यंग टाइमलाइन के ऊपर बेस्ड है, जब वो 16-17 साल से 30 साल तक लेकर, तो एक्चुअली वो यंग डेज में ही बहुत पावरफुल हो गई थी। कॉम्प्लीमेंट नहीं कहूँगी, पर हाँ लोगों को फ्रॉम the beginning होने, अभी मैं ऑलमोस्ट 30 साल की होने वाली हूँ, but they think that I am still very young, तो मेरे लिए अच्छा ही है।
मतलब पहली बॉलीवुड की एक्ट्रेस है जो 28 की हो रही है वो 30 बता रही है।
अगले साल 30 की होने वाली हूँ।
अच्छा।
हाँ, अगले साल 30 की होने वाली हूँ। No, what I am trying to say is that मेरे लिए बेटर है ना कि मेरा चेहरा इतना यंग दिखता है। I have a longer longevity to certain roles and parts.